हल्वा पूरी बहुत ही मशूर होती है ये भाई पूरियां बना रहे हैं और जो है वो भूली-भूली को देखकर तो मेरे मूँ में पानी आ हूँ जबर्दस मज़ा ही आ गया हलो असलम अलेकुम मैं यूट्यूब फ्रेंड्स वेलकम बैक तो मैं चैनल शीना विद अली और मैं आई हूँ एक नए विलोग के साथ मॉर्निंग में अजी तो ये सुबा सुबा का टाइम है और मेरा मूद हो रहा था के मैं हल्वा पूरी खाऊं तो मैं आई हूँ यहां न हल्वा पूरी बहुत ही मुशूर होती है तो मैंने सूचा के मैं क्यों न अपने प्यारे फ्रेंड्स को इस जगा के बारे में बताऊं जहां पर बहुत ही जबदस लाजवाब हल्वा पूरी मिलती है तो यहां पर यह भाई पूरियां बना रहे हैं और सबसे बड़ी बात ह मुझे बड़ी हैरत हुई कि यह हातों से जो पूरियां बना रहे हैं क्योंकि हम तो पूरियों को बेलते हैं यह तो एक्सपर्ट होते हैं और यह माशारला इतनी खुबसूरत जो पूरियां बनकर निकली है और जो है वह भूली-भूली के दिल चारा है अभी उठाके इन्हे करालो यह जो जो बहुतना और रहा कोना जो कि वूलकि कहला चाहात द्रूणा क्यों दूर्कुूमों जॉइस सब्स्थिम्ट और बहुत है के फ़िए करए की आप लोगर छोड़ने के प्रदो्य इनके匹ूलख अफे ओडरालो का बहुती होईस्त होई है बच्ट नीए करे और मुझे कमेंट में जरूर बताएगा कैसी लगे आपको इनकी हल्वा पूरी तो अब यहां पर जो है हमारी पूरी और चनिका सालन और हल्वा और अजार सब कुछ आ चुका है और यह देखें कितने मज़े की लग रही है यह हल्वा पूरी और इसको देखकर तो मेरे मुझे में पानी आ गया तो अब मैं शुरू करती हूँ यह अपनी सालनों में जो है वो थोड़ा सा दई भी एड़ करते हैं उससे भी काफी अच्छा टेस्ट आता है हल्वा पूरी देखकर तो मुझे से और इंतजार नहीं हो रहा और मेरा दिल जा रहा है कि मैं फोरन से खालू तो मैं यहां खाने लगी हूँ अपनी हल्वा पूरी और यह मेरा पहला निवाला है जबर्दस मज़ा ही आ गया सुभा का नाश्टा हल्वा पूरी से शुरू हो तो दिन का मज़ा ही आ जाता है यह इनका जबर्दस सा अचार जो के यह खुद बनाते हैं बहुत जबर्दस होता है और इसको हम सालर में बिला कर खाते हैं तो यह और ज़्यादा मज़े का लगता है पहाद ही ला जवाब हमेंश था ये ठंड़ा ठंड़ा मौसम और गरम-गरम हलवा पूरी आज तो मज़ा ही आ गया तो इसी के साथ मैं आप से इजाज़त चाहती हूँ अपना बहुत ख्याल रखेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा और प्लीज लाइक भी करिएगा शेर भी करिएगा अपने फ्रेंड्स पर ताके मुझे जो है वो आपके इन्ही बातों से और ज़्यादा हसला आप साही बिले और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी जगाहें टूल कर लेकर आँ इंशाल्ला